नई सुभा के यूट्यूब चैनल को विजिट करने का शुक्रिया मजीद मालूमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.naysubah.org आज हम बनाना सिखेंगे कड़ी पकोड़ा इसके लिए जो अजज़ा हमें दरकार हैं वो ये हैं बेसन डेड़ पाउ, आउयल एक पाउ, कड़ी पत्ता दस से बारा अदद मोटी वारी हर इमिर्च दस से बारा अदद हर धनिया, हाफ बंच, बारी कटा हुआ प्याज, दर्मियाने साइस की पाँच अदद बारी कटी हुई लहसन अदरक का पेस्ट एक टेबिल स्पून दही, एक पाउ, जीरा, वन टी स्पून साबुद धनिया, वन टी स्पून हल्दी, वन टी स्पून नमक, वन टेबिल स्पून एक टेबिल स्पून कुटी लाल मिर्च, साबित लाल मिर्च 10-12 अदद भगार के लिए, अजवाइन 1 चुटकी भगार के लिए, साबित लहसन की जवे 4-5 अदद स्लाइस कटिंग किये हुए भगार के लिए, जीरा 1 टी स्पून भगार के लिए, तरकीब, सबसे पहले आधा पाव बेशन एक पाव दही छे अदद हरी मिर्चें ब्लेंडर में डाल कर अच्छी तरहां ब्लेंड कर लें अब इस सारे मिक्स्चर को एक बड़ी पतीली में डालें एक जग पानी का एट करें और तेज आच पर चमचा चलाते हुए पकने दें जब तक इसमें उबाल ना आ मीडियम आंच पर दो से तीन घंटे के लिए पकने दें और वक्फे वक्फे से इसमें चमचा चलाते रहें इसके बाद बाकी बचे हुए बेशन को गाढ़ा गाढ़ा घोल लें अब इसमें बारी कटी हुई प्याज में से एक टेबल स्पून भगार के लिए अलग करके ब बाकी बची हुई प्याज देशन में शामिल कर लें अब इसमें कटी हुई हरी मिर्चें कटा हुआ हरा धनिया साबत धनिया जीरा नमक और कुटी लाल मिर्च शामिल करें और इस बैटर को अच्छी तरह मिक्स कर लें अब कड़ाई में ऑईल गरम करें और इस बैटर के छ चोटी चोटे पकोडे तयार करें साथ साथ कडी को चेक करते जाएं कि ज्यादा गाड़ी नहीं Еज़ेगज नँना हो जाएं अब करम गरम पकोडे कड? कडी में शामिल कर दें इसके बाद बचे हुए तेल में एक टेबलिस्पूपल्ण पयाज हलकी हलकी पिंक कर लें इसके बाद स्लाइस हुए वे लेसन के जवे शामिल करें और चूला बंद कर दें अब साबित गोल मिर्च, अजवाइन और जीरा सबसे आखिर में डालें और कड़ी के उपर इसका भगार लगाएं मज़ेदार कड़ी तयार है आज के लिए इतना ही मिलेंगे नई रसुदी के साथ तब तक के लिए अल्ला हाफिज ये मालमाती मवाद नई सुभा की जानिब से पेश किया गया अपनी आरा के इज़ार के लिए कॉमेंट कीजिए या डिस्क्रिप्शन में दिये गए राप्टे के जराए इस्तमाल कीजिए